दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे MP Police Constable का जो पहली शिफ्ट का पेपर हुआ है, उसके जितने भी मुझे क्वेश्चन मिले हैं इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से एक बात कहना चाहूँगा कि जिन दोस्तों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और पास में जो बेल आइकन होता है उसको भी ज़रूर दबा लें। चलिए शुरू करते हैं। गाइस, एक क्वेश्चन पता चला है कि मानव शरीर की सबसे बड़ी सेल या सबसे बड़ी कोशिका जो होती है वो कौन सी होती है? तो मानव शरीर की सबसे बड़ी कोशिका होती है तंत्रिका कोशिका। और अगर पूछा जाता है कि मनुष्य की सबसे बड़ी हड्डी शरीर में कौन सी होती है, तो ये होती है फीमर, जो कि जांघ में पाई जाती है। और सबसे छोटी हड्डी होती है स्टेपीज। ओके, एक क्वेश्चन आपका इस तरीके से था, अमीबा में पाचन कहाँ पर होता है? देखिए, अमीबा में पाचन की क्रिया जो होती है वो अंत तक कहीं नहीं होता, लेकिन ये पाचन की क्रिया ये शरीर के द्वारा करता है। एक क्वेश्चन था कि शुगर अथवा चीनी को जलाना किस क्रिया का उदाहरण होता है, या चीनी का गर्म करना ये कैसी क्रिया है? तो ये हो जाएगी रासायनिक अभिक्रिया, रासायनिक क्रिया। एक क्वेश्चन था, कैलाश सत्यार्थी जो हैं वो किससे संबंधित हैं? देखिए, शिक्षा का अधिकार, पूरे विश्व में शिक्षा का अधिकार के लिए कैलाश सत्यार्थी प्रसिद्ध हैं और इन्हें शांति का नोबेल पुरस्कार भी मिल चुका है। शांति का नोबेल पुरस्कार कैलाश सत्यार्थी को नोबेल पुरस्कार भी मिल चुका है शांति का। एक क्वेश्चन था, ताजुल मस्जिद मध्य प्रदेश में कहाँ पर है? तो ताजुल मस्जिद की अगर बात करें तो ये मध्य प्रदेश के भोपाल में है। कहाँ पर है? भोपाल में। एक क्वेश्चन था कि विलय नीति से संबंधित क्वेश्चन था कि डलहौजी की हड़प नीति जो होती उससे क्वेश्चन आया था। और गाइस बजट, बजट से भी क्वेश्चंस आ रहे हैं। और जीडीपी, इसका जो फुल फॉर्म होता है वो क्या होता है? ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, ये होता है जीडीपी का फुल फॉर्म। और जीडीपी से क्वेश्चन आया था। और अगर बात करें तो इंडिया वेस्ट इंडीज़ जो क्रिकेट मैच हुआ था उससे रिलेटेड क्वेश्चन आया था। एक क्वेश्चन गाइस था कि एटमॉस्फेयर में या वायुमंडल में नाइट्रोजन का जो परसेंटेज है वो क्या है? तो वायुमंडल में नाइट्रोजन का परसेंटेज है 78%। और गाइस अगर और भी गैस है जैसे कि आर्गन गैस है, इसका प्रतिशत क्या है? तो इसका हो जाएगा 0.9%। और ऑक्सीजन का परसेंटेज क्या है? तो ये हो जाएगा 21%। और कार्बन डाइऑक्साइड कितनी है? तो ये है 0.03% परसेंट। एक क्वेश्चन था कि आलू का वैज्ञानिक नाम या साइंटिफिक नेम जो है वो क्या है? तो आलू का जो पोटैटो का केमिकल सॉरी साइंटिफिक नेम है वो है सोलेनम टुबेरेसुम।
एक क्वेश्चन था कि अशोक ने कलिंग के युद्ध में किसको हराया था? तो देखिए अशोक ने कलिंग के युद्ध में अनंत पद्मनाभन को हराया था। एक क्वेश्चन था, क्षेत्रफल की दृष्टि से मध्य प्रदेश का भारत में कौन सा स्थान है? तो क्षेत्रफल की दृष्टि से मध्य प्रदेश का भारत में कौन सा स्थान है? सेकंड, दूसरा स्थान है। एक क्वेश्चन था, मछली या कह सकते हैं फिश, ये कौन से वर्ग में आता है? तो देखिए मत्स्य वर्ग में आता है या पिसीज वर्ग में ये आता है। स्टेडियम से क्वेश्चन आ रहे हैं, स्टेडियम से क्वेश्चन काफ़ी आ रहे हैं। और एक क्वेश्चन था कि लता मंगेशकर एमपी के किस जगह से संबंधित हैं? तो ये हो जाएगा इंदौर से। कहाँ से हैं? इंदौर। एक क्वेश्चन था कि मध्य प्रदेश के पहले मुख्यमंत्री का नाम बताओ। तो ये हो जाएगा मध्य प्रदेश के पहले सीएम कौन थे? ये थे रविशंकर शुक्ल। और एक क्वेश्चन इस तरीके से था कि एमपी का वित्त सचिव कौन है? आपको कमेंट करके बताना कि एमपी का वित्त सचिव कौन है। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। देखिए विटामिन से आया था कि विटामिन सी की कमी से कौन सा रोग होता है, तो ये हो जाएगा स्कर्वी। विटामिन से आया था, विटामिन सी से एक क्वेश्चन था। और इसका केमिकल नेम क्या होता है? तो ये होता है एस्कॉर्बिक एसिड या एस्कॉर्बिक अम्ल। और एक अगर पूछा जाता है विटामिन डी का केमिकल नेम क्या होता है, कैल्सीफेरॉल होता है। और इसकी कमी से क्या होता है, रिकेटस रोग होता है, मतलब हड्डियाँ टेढ़ी मेढ़ी हो जाती हैं। क्वेश्चन था कि हम्पी स्मारक जो है ये कहाँ पर है? तो हम्पी स्मारक की बात करें तो ये है कर्नाटक में। तो देखिए विटामिन बी की अगर बात करें तो विटामिन बी की कमी से बेरी बेरी रोग होता है, बेरी बेरी। और इसका केमिकल नाम क्या होता है, थायमिन, थायमिन। और एक विटामिन सी की अगर बात करें तो विटामिन सी तो मैंने बता दिया, विटामिन ए रह गया। इसका जो केमिकल नेम होता है वो क्या होता है, रेटिनॉल। क्या होता है, रेटिनॉल। एक क्वेश्चन गाइस आया था कि पंद्रह का संबंध है 124 से, तो अनुपात लगा था आपका समानुपात, फिर बताना था सत्रह का संबंध बताना था। तो पंद्रह का हम लोग देख लेते हैं। सबसे पहले चार का स्क्वायर किया तो देखिए सोलह आया, सोलह में से एक हटाएंगे तो हमें क्या मिल गया, पंद्रह। अब इसको छोड़ के पंद्रह का डायरेक्ट संबंध हम लोग सत्रह से स्थापित करते हैं। तो देखिए पहले चार का स्क्वायर किया था, अब इसमें भी चार का स्क्वायर करेंगे तो आपका सोलह आ गया। और इसमें सत्रह बनाने के लिए क्या करेंगे, एक जोड़ दिया, मतलब पहले घटाया फिर जोड़ा। अब एक सौ चौबीस के लिए यही कर लेते हैं, तो ग्यारह का स्क्वायर करेंगे तो आपका एक सौ इक्कीस, और एक सौ चौबीस बनाने के लिए तीन जोड़ देंगे पहले केस में क्या हुआ था, एक घटाया था फिर जोड़ा था आगे चल के। अब इसमें क्या हो रहा है, तीन जुड़ रहा है तो आगे तीन घटेगा, तो इसमें भी ग्यारह का स्क्वायर करेंगे और आगे भी ग्यारह का स्क्वायर करेंगे, तो ग्यारह का स्क्वायर कितना हो जाएगा, एक सौ इक्कीस, और अब तीन घटा देंगे तो आपका कितना आ जाएगा, एक सौ अठारह। एक सौ अठारह इज़ राइट आंसर। तो गाइज आज के इस वीडियो में इतना ही, थैंक यू.